Chamatkar Church tv में आपका स्वागत है। परमेश्वर के लोगों, आप इस वीडियो का हेडिंग देखकर थोड़ा सा हैरान हुए होंगे, क्योंकि इसका हेडिंग हम लोगों ने रखा है आपके लिए प्रार्थना मैं आज करूं या कल करूं। वैसे आपको मैं बता दूं, हम लोग आपके लिए आज ही प्रार्थना करते हैं, रोज़ाना प्रार्थना करते हैं, और हमारे प्रेयर टावर में जो लोग हैं लगातार आपके लिए प्रार्थना करते हैं। जो हमें कमेंट्स लिखते हैं, जो हमें व्हाट्सएप पर मैसेज भेजते हैं, जो हमें फ़ोन करते हैं, जो हमारी वीडियो को देखते हैं और जो हमारे सब्सक्राइबर हैं, सब के लिए प्रार्थना होती है, ठीक है। लेकिन जो मैं आपसे कहना चाह रहा हूँ, आज तुम्हारे लिए प्रार्थना आज करूँ या ब्लेसिंग की या कल करूँ, क्यों ऐसा कह रहा हूँ? क्योंकि बहुत से लोग ऐसे हैं जो कहते हैं कल करना प्रार्थना। हैरान मत होइएगा। निर्गमन आठ अध्याय आठ से लेकर दस वचन में जब पढ़ते हैं, निर्गमन आठ अध्याय आठ से दस वचन तक, तब फरौन ने मूसा और हारून को बुलाकर कहा, यहोवा से विनती करो कि यह मेंढकों को मुझसे और मेरी प्रजा से दूर करें, और मैं इस्राएली लोगों को जाने दूंगा, जिससे वे यहोवा के लिए बलिदान करें। तब मूसा ने फरौन से कहा, इत, इतनी बात के लिए तू मुझे आदेश दे कि अब मैं तेरे और तेरे कर्मचारियों और प्रजा के निमित्त कब विनतु, विनती करूं कि यहोवा तेरे पास से और तेरे घरों में से मेंढकों को दूर करे और वह केवल नील नदी में ही पाए जाएं। फिरौन ने कहा, कल। यही बात आपसे मैं कह रहा था। तो परमेश्वर के लोगों, हम लोग देखते हैं यहां पर कितनी बड़ी समस्या है, आ, मेंढकों से भरा हुआ है उनके कर्मचारियों के घर और सब कुछ, इतनी बड़ी समस्या है। लेकिन उसने कहा मैं कब विनती करूं तेरे लिए, तो बस तू मुझे बोल दे, मैं तेरे लिए विनती करता हूं। वो कहता है कल। ऐसे ही बहुत से लोग हैं जो कहते हैं आज नहीं कल। जैसे आ, हम लोग कुछ लोगों को कहते हैं आप प्रभु यीशु मसीह को अपना उद्धारकर्ता ग्रहण करें, वो कहते हैं नहीं आज नहीं कल। कुछ लोगों को हम लोग परमेश्वर के वचन में से बताते हैं बपतिस्मा ले, सभी नहीं कुछ लोग, और वो कहते हैं आज नहीं कल। कुछ लोग कहते हैं उपवास रखेंगे कल, है ना, और वो कल उनका आता ही नहीं। बाइबल, पवित्र बाइबल को पढ़ेंगे कल, ठीक है, प्रार्थना करेंगे कल, और भेंट चढ़ाएंगे कल, है ना। तो कल कल वो कल ही करते रहते हैं। लेकिन जब निर्गमन बारह अध्याय उसका इकतीस वचन में हम लोग जब पढ़ते हैं, जब वो बड़ी समस्या उन पर आ गई पलोठों वाली, आपको मालूम ही है, तब रातों रात ही उन्हें बुलाया और कहा कि आप यहां से जाओ, रात ही रात में। तो ऐसे जब कई लोग ऐसे हैं जब समस्या आती है तो रात को ही कहते हैं, आधी रात को ही फोन करते हैं कि अभी यह सब हमारे लिए प्रार्थना करो। भजन संहिता पचानवे अध्याय और उसका सात वचन में लिखा है, भला होता कि आज तुम उसकी बात सुनते, आज उसकी बात सुनते, भला होता। आज मैं विशेष जो बात करना चाह रहा हूं वो है आर्थिक आशीष की प्रार्थना के लिए।
परमेश्वर का पवित्र वचन में मलाकी तीन अध्याय में साफ लिखा हुआ है, दस और ग्यारह वचन में, अपने भेंट अपने दशमांश परमेश्वर को अर्पण करो तो वो आपके लिए आकाश के झरोखे खोलकर अपरंपार आशीष की वर्षा करेंगे। तो जब परमेश्वर को भेंट अर्पण करनी होती है, परमेश्वर को बलिदान करने होते हैं, और बहुत से लोग ऐसे हैं जो कहें, कहते हैं कल करेंगे, और कल का मतलब उनका होता है एक महीने बाद, दो महीने बाद, चार महीने बाद, छह महीने बाद, और कईयों का तो कल आता नहीं है। तो जब आप परमेश्वर के लिए बलिदान चढ़ाएंगे, जब आप परमेश्वर की अपनी भेंटें अर्पण करेंगे, जब परमेश्वर की आप अपनी मन्नत करेंगे, तभी तो उसके लिए प्रार्थना होगी। अगर आप अपने पास ही रखे रहते हैं तो उसकी क्या, क्या कैसे प्रार्थना होगी? तो आप पुराना नियम में जब भी आप देखते हैं बलिदान चढ़ाए जाते थे, तो वो जब बलिदान जो होता था वो परमेश्वर के दासों के पास आता था, याजकों के पास आता था, तो याजक उस बलिदान को परमेश्वर को अर्पण कर देते थे, उनके लिए प्रार्थना करते थे, और जिस मकसद से वो बलिदान चढ़ाया जाता था उसी के मकसद से वो प्रार्थना करते थे, और परमेश्वर उनके, यहोवा परमेश्वर उनके जीवन में चमत्कार करते थे। आप लोग भी जब आप अपनी भेंट, अपने दशमांश या अपनी मन्नतें प्रभु की सेवक में भी जब आप अर्पण करेंगे, और जब आप अर्पण करेंगे वो हमारे पास आएगा, तब हम उसके लिए प्रार्थना करते हैं कि हे परमेश्वर पिता, इन्होंने ये अपना दशमांश भेजा है, इन्होंने अपनी भेंट भेजी है, और आप इसे ग्रहण कीजिए और स्वर्ग से अपने वादे के अनुसार इन्हें धन की आशीष दीजिए। जैसे परमेश्वर का वादा है कि जैसे भी बोओगे वैसा आप काटोगे, तो उसी समय आपके लिए प्रार्थना की जाएगी। और मैं ये चाहता हूं कि आज आपके लिए प्रार्थना की जाए। बहुत से लोग ऐसे हैं जो हफ्ते में एक बार प्रभु के लिए भेंट अर्पण करते हैं, अच्छा करते हैं। बहुत से ऐसे हैं जो लोग पंद्रह दिन बाद प्रभु के लिए भेंट अर्पण करते हैं, अच्छा करते हैं। बहुत से लोग ऐसे हैं जो महीने में भी एक बार प्रभु के लिए भेंट अर्पण करते हैं, महीने की एक साथ, ऐसा कहूं तो अच्छा करते हैं। लेकिन कुछ लोग ऐसे हैं जो कई महीने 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 लगाते हैं, आज नहीं कल, कल, आज नहीं कल, कल, और कल नहीं आता, और उनके लिए प्रार्थना नहीं हो पाती। सो इसलिए जब आप भेंट परमेश्वर को अर्पण करने के बारे में सोचें, बाइबल परमेश्वर का वचन कहता है देरी ना करें, तुरंत करें उस काम को। उसी समय आप अपनी भेंट प्रभु के लिए अर्पण करें ताकि उसी समय आपके लिए प्रार्थना की जाए। आप सोच रहे होंगे फिरौन कितना बुद्धिहीन था, फिरौन को समझ ही नहीं थी, इतनी बड़ी समस्या आई हुई थी उनके कर्मचारियों पर, उनके राज्यों पर, सब जगह पर, और वो कह रहा है कल प्रार्थना करना, कल विनती करना मेरे लिए परमेश्वर से। आज भी ऐसे लोग हैं, कई लोग जो कहते हैं नहीं आज नहीं कल, है ना, और अपनी भेंट अर्पण करने में देरी करते हैं, देरी करते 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 देरी करते हैं। आप याद रखें, जितनी भी आ, जितनी देरी आप करते हैं प्रभु के लिए भेंट अर्पण करने में, उतना ही आपकी आशीष में देरी होती है।
आपकी आशीष में देरी होती है। इसलिए कभी भी देरी ना करें, तुरंत उस काम को करें जो परमेश्वर ने आपके मन में डाला। जब परमेश्वर ने इब्राहिम से कहा कि अपने बेटे को बलिदान करना है, लिखा है वो सुबह जल्दी उठा, लेट नहीं उठा, जल्दी उठा, यानी कि जिस जिस समय से पहले वो, वो सुबह उठता था उससे भी पहले उठा, जल्दी उठा और उसने बलिदान अर्पण किए। तो इसलिए आज करेंगे कल करेंगे, आज करेंगे कल करेंगे, नहीं। जब आज करेंगे कल करेंगे तो आपके लिए प्रार्थना भी आज नहीं कल होगी, कल होगी, कल होगी, उस उस चीज वस्तु के लिए। वैसे हम आपके लिए प्रार्थना करते हैं, लेकिन जब जो बलिदान आप चढ़ाते हैं उनकी बात कर रहा हूं। तो भला होता कि आज तुम उसकी बात सुनते, भला होता कि आज तुम उसकी बात सुनते। जब परमेश्वर आपसे बात कर रहे होते हैं उसी समय निर्णय लें, उसी समय निर्णय लें। और अगर आप उसी समय पहुंचा नहीं सकते भेंट, तो व्हाट्सएप पर एक मैसेज करें कि हम लोग ये भेंट प्रभु के लिए अलग कर दी है और जब भी हम आपके पास आएंगे वहां पर अर्पण करेंगे, जब भी हमें समय मिलेगा हम अकाउंट में ट्रांसफर करेंगे, लेकिन ये भेंट लिख कर भेजें, इतनी भेंट हम लोगों ने प्रभु के लिए अर्पण कर दी है, आप उसके लिए प्रार्थना करें। ठीक है। सो देखो, जो लोग समय से हमारी चर्च की भी मदद करते हैं, है ना, कोई पंद्रह दिन बाद मदद करते हैं, कोई हफ्ते बाद मदद करते हैं, कोई एक महीने बाद मदद करते हैं, हमें मालूम होता है। और हम उसी हिसाब से ही जो प्रेयर टावर में काम करते हैं, दूसरे हमारे काम होते हैं, हमें मालूम होता है कि ये लोग सब हमारी मदद करने वाले हैं और ये सब काम इस, इसकी मदद से होने वाला है। हम लोग उसी हिसाब से करते हैं। ठीक है। तो आप निर्णय लें, कल नहीं आज ही, कि आज ही आपके लिए प्रार्थना की जाए कि परमेश्वर जो भी ये बलिदान अर्पण करते हैं इन्हें धन संपत्ति की आशीष दें। क्योंकि गेहूं बोते हैं तो गेहूं काटते हैं, चना बोते हैं तो चना काटते हैं, धन बोते हैं तो धन काटते हैं। जब आप प्रभु के आप धन बोते हैं, धन को काटेंगे। सारपत की विधवा के पास कुछ भी नहीं था और उसके पास एक लप आटा था, थोड़ा सा तेल था, उसने वो ही बो दिया। जब उसने वो बो दिया, आपको पता है उस काल के दिनों में लाखों लोग मर रहे थे, उस महामारी में लाखों लोग अकाल में मर रहे थे, लेकिन विधवा और उसका बेटा जो ये सोच रहे थे हम कुछ दिन बाद मर जाएंगे, वो सदा तक खाते रहे और वो कभी भी खत्म नहीं हुआ। क्यों? क्यों उन्होंने आटा बो दिया, मैदा बो दिया और जो तेल था जब तो उनका वो बो दिया। जब उन्होंने वो बो दिया तो वैसा ही काट लिया और उन, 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 कभी वो खत्म ही नहीं हुआ। ठीक है। और जब प्रभु यीशु मसीह ने पांच हजार लोगों को खिलाया खाना, रोटी खिलाई, मैं कहता हूं चौदह हजार के आसपास होंगे लगभग, तो एक छोटा बच्चा था, उसने पांच रोटी बो दी और इतनी रोटी काट ली।
इतनी आशीष ले ली। तो जो भी आप परमेश्वर के लिए बोते हैं वैसा आप काटते हैं। सो इसलिए, लेकिन ऐसा भी है कि कुछ लोग जब समस्या में फंस जाते हैं तो आधी रात को भी परमेश्वर के लिए अपनी भेंट अर्पण करने के लिए तैयार हो जाते हैं। आधी रात को भी हमारे लिए प्रार्थना करो, हम ये करते हैं। ऐसा नहीं, प्रभु के लिए खुशी से, आनंद से, जैसे वचन कहता है, परमेश्वर के लिए अपनी भेंट अर्पण करें, प्रभु के अपनी भेंट करें। और एक बात और है, अभी तो आपको मालूम है लॉकडाउन लगा हुआ है, महामारी है, चर्चें बंद हैं, है ना। मार्च के आधे मार्च से ही हमारी चर्चें बंद हैं। तो अगर अभी नहीं करेंगे परमेश्वर के लिए आप बलिदान नहीं चढ़ाएंगे, अभी चर्चों की आप मदद नहीं करेंगे, तो कब करेंगे? ठीक है, तो अगर आप धन की आशीष चाहते हैं, बाइबल का सिद्धांत है, तो धन बोना सीखें। जब आप परमेश्वर के लिए बोएंगे, परमेश्वर आपको फलवंत करेंगे। परमेश्वर आपको आशीष दे, आपकी मदद करे।